तो गाइस अगर आपने हमारे big brother season 2 episode 1 को मिस कर दिया है तो एक बार चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेकआउट जरूर करें, वहां पर आपको इसका लिंक मिल जाएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की वीडियो के एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करते हैं। तो एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें उसी मछुआरे के विलेज को दिखाया जाता है, जहां पर जो चैंगशा था वो अपने पेपर क्लोन छोटे छोटे बनाकर वहां के चारों तरफ नजर रख रहा था कि कहीं ये मछुआरे विलेज वाले उसे भुनने उनने की प्लानिंग तो नहीं कर रहे हैं। पर वो देखता है कि वो लोग बहुत ही ज़्यादा नॉर्मल थे, बहुत ही ज़्यादा मेहनती थे, मछलियाँ खाते थे, एकदम नॉर्मल लग रहे थे। तभी वहाँ पर जो चैंगशा का पेपर क्लोन होता है वो काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है और चैंगशा भी काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है और कहता है ये क्या है। वहाँ पर चैंगशा शौक में ऊपर देखता है, दरअसल वहाँ पर एक बहुत ही बड़ी चैंगशा की मूर्ति थी। जिस तरह से चैंगशा इस विलेज में आया था, वहाँ पर चैंगशा कहता है ये क्या, इन लोगों ने तो मेरी इतनी बड़ी प्रतिमा बना दी। वहां पर उन विलेज वालों ने चैंगशा की एक बहुत ही बड़ी सी गॉड की प्रतिमा बना दी थी। वहां पर चैंगशा कहता है क्या सच में अब मैं एक सी गॉड हूँ। वो काफी ज्यादा खुश हो रहा था। वहां पर जो चैंगशा होता है वह कहता है यह जगह मेरे लिए काफी ज्यादा सेफ है, मुझे यहाँ पर कुछ देर और रुककर अपनी थोड़ी सी एनर्जी रिकवर करनी चाहिए। वहां पर एक लड़की थी जो बॉडी बिल्डर भी थी और वह काफी ज्यादा खूबसूरत भी थी। वह चैंगशा को किसी सी गॉड की तरह ही देखती थी और उसे बार बार टच कर कर सोचती थी कि मैं भी एक दिन इनकी ही तरह बनूंगी। वहां पर चैंगशा आराम से चुपचाप बैठकर मजे के दिन काट रहा होता है। तभी उसकी पुतलियां सिकुड़ जाती हैं। चैंगशा आसमान में देखता है, आसमान काला होने लगता है। वहां पर समुद्र का पानी एकदम लाहौरे मारने लगता है। वहां पर जितने भी लोग थे वो काफी ज्यादा शौक हो जाते हैं और कहते हैं ये क्या हो रहा है। तभी उस विलेज का हेड बोलता है ये तो ये तो एक डीमन है, क्या हमारे विलेज पर एक समुद्री डीमन ने अटैक कर दिया है। वो लोग काफी ज्यादा शौक में तुरंत कहते हैं सारे लोग जल्दी से यहाँ निकलो। पर वो डीमन काफी ज्यादा पावरफुल था। वहां पर तभी उन्हीं में से एक चिल्लाता है अरे हमें डरने की क्या बात है, हमारे पास तो सी गॉड है। पर वहां पर नॉर्मल लोग तो काफी ज्यादा डर रहे थे। तभी अचानक से आसमान में प्रकाश चमकने लगता है। प्रकाश काफी जोर से चमक रहा था। सारे लोग ऊपर देखते हैं, ऊपर कुछ कल्टीवेटर्स आ रहे थे जिन्होंने दो मूर्तियां पकड़ी हुई थी। उन मूर्तियों से आभा निकल रही थी। वो कल्टीवेटर्स तुरंत उस विलेज में उतरते हैं। वो लोग जैसे उस विलेज में उतर रहे थे चारों तरफ कमल की खुशबू फैलने लगती है और पूरी तरफ गुलाल उड़ने लगता है। वहां पर सारे कल्टीवेटर्स उन मूर्तियों को लिए हुए जमीन पर उतरते हैं। वो लोग अपने आप को किसी संत की तरह दिखा रहे थे। उन्हीं में से जो उनका हेड होता है वह कहता है हम ट्विन गॉड के प्रतिनिधि हैं। चेंगशा कमरे में बैठे बैठे ये सारी चीजें देख रहा था। चेंगशा मन ही मन सोचता है अरे ये तो वही ट्विन ब्रदर्स है ना जिन्होंने एक साथ इमोर्टिलिटी को पाई थी, और ये लोग ऐसा क्या कर रहे हैं, वो अपने आप को गॉड की तरह क्यों दिखा रहे हैं। चेंगशा सोचता है मैंने कुछ टाइम पहले सेक्ट में सुना था ट्विन ब्रदर्स बहुत ही भारी मात्रा में हायरिंग कर रहे हैं, जिनके पास कल्टीवेशन की प्रतिभा नहीं है उनको भी वहां पर चैंगसा सोचता है तो इसलिए वो लोग इतनी बड़ी हायरिंग कर रहे हैं। वो दुनिया में अपने आप को गॉड की तरह दिखा रहे हैं और दुनिया में ये सब कर रहे हैं। वहां पर चैंगसा ये सारी चीजें मन ही मन सोच रहा था। चैंगसा सोचता है मुझे यहाँ से निकलने की जरूरत है, मुझे इन लोग के लफड़े में नहीं पड़ना है। तभी हमें वहां पर एक बूढ़े व्यक्ति को दिखाया जाता है जो ट्विन ब्रदर की तरफ से आया हुआ था और वो कहता है हम देखिए हम ट्विन गॉड की तरफ से आए हैं। वह तुरंत कुछ कल्टीवेशन की शक्तियां इस्तेमाल कर कर आसमान में दिन कर देता है। वहां पर विलेजर्स यह देखकर काफी ज्यादा खुश हो जाते हैं। वो बंदा बोलता है आप लोग हमारे साथ मिल जाइए और ट्विन ब्रदर्स की भक्ति करिए। तभी वही बॉडी बिल्डर लड़की बोलती है नहीं, हम तुम जैसे झूठे गॉड का सहायता नहीं लेते, हमारे पास सी गॉड है। जैसे वह लड़की ये शब्द बोलती है अचानक से फिर से समुंदर हिलने लगता है और वहां पर एक बहुत ही बड़ी फिश सीधे उनके विलेज पर अटैक कर देती है। उनके विलेज में तबाही मचाने लगती है, चारों तरफ सबको खाने मारने काटने लगती है। चारों तरफ आग ही आग लग चुकी थी। वह फिश बहुत ही खतरनाक तबाही मचा चुकी थी, पूरे विलेज को ही तबाही मचा रही थी। वहां पर सारे लोग सी गॉड की पुकार लगा रहे थे। तभी एक कल्टीवेटर बोलता है क्या सी गॉड की पुकार लगा रहे हो, हमारे शरण में आ जाओ, हम तुम्हारी रक्षा करेंगे, हमारे गॉड काफी ज्यादा पावरफुल हैं। वहां पर बहुत सारे विलेजर्स उन दोनों के सामने झुकने भी लगे थे। वहां पर चैंगसा सोचता है आखिर यहाँ पर चल क्या रहा है, इसीलिए वह तुरंत अपना ट्रीजर निकालता है और तुरंत उस फिश और एल्डर की तरफ कर देता है। चैंगसा को पास्ट के बारे में पता चलता है, ये बूढ़ा जो एल्डर था जो ट्विन गॉड का प्रतिनिधि बता रहा था वो अपने साथ इस फिश को लाया था और इसी ने इस फिश से इस विलेज पर अटैक करवाया था ताकि यहाँ के सारे विलेजर्स को वह ट्विन ब्रदर्स का भक्त बना सके। ये सारी चीजें ट्विन गॉड ब्रदर्स ही करा रहे थे। वहां पर चैंगसा सोचता है मुझे इन ट्विंस इमॉर्टल के बीच ही में नहीं पड़ना है। ट्विन ब्रदर्स काफी पहले इमॉर्टल बन चुके थे और वो लोग काफी ज्यादा पावरफुल भी होंगे, हमें इन लोग के मैटर में नहीं पड़ना चाहिए। इसलिए चैंगसा वहां से जाने लगता है। वहां पर बहुत ही बड़ी गांव में तबाही मच चुकी थी। वहां पर गांव के बहुत सारे लोग उन एल्डर्स के सामने झुक चुके थे और कहते प्लीज हमारी रक्षा करिए, प्लीज ट्विन गॉड ब्रदर की शक्तियों का इस्तेमाल करिए। वहां पर वो एल्डर एक शैतानी हंसी हंसता और कहता है सारे लोग जल्दी से ट्विन ब्रदर की शरण में आ जाओ। तभी वहां पर वो जो एल्डर होता है वह तुरंत अपनी कल्टीवेशन पावर का यूज करते हुए उसके शरण में जितने भी लोग आए हुए थे सबके सामने एक सील बना लेता है, जिससे वह मछली उन लोग के सील पर अटैक नहीं कर रही थी। इधर चैंगसा जा रहा होता है गांव छोड़कर, तभी उसकी नजर कुछ फ्लावर्स और फ्रूट पर पड़ती है। यह फ्लावर फ्रूट यहाँ के विलेजर्स उसके लिए सारी चीजें काफी प्यार से लेकर आए थे। चैंगसा सोच रहा था कि वह जाए उनकी मदद करे या ना। और इधर हमें विलेज में दिखाया जाता है बॉडी बिल्डर लड़की उस मछली के अटैक से घायल हो चुकी थी और वह मछली उसको खाने ही वाली होती है। तभी वहां पर चारों तरफ रोशनी फैलने लगती है और वहां पर हमें चैंगशा का एक पेपर क्लोन दिखाई देता है। वहां पर जो पेपर क्लोन होता है वह तुरंत अपना एक ही लात उस मछली पर मारता है, जिससे वह उतनी बड़ी शार्क वाली मछली जाकर दूर गिरती है। तभी वह चैंगशा का पेपर क्लोन बहुत सारे छोटे छोटे क्लोन्स में डिवाइड हो जाता है। वो सारे छोटे छोटे क्लोन्स तुरंत अपने हाथ में पॉइजन्स निकाल लेते हैं और कहता है चैंगशा, अब देखो मछली मैं तेरा क्या हल करता हूँ। जैसे ये तेरी बॉडी में पॉइजन जाएंगे तेरा पूरा विशाल शरीर जलकर राख हो जाएगा। वहां पर जितने भी पेपर क्लोन थे वो सारे दौड़ दौड़ कर मछली के इधर उधर घूम रहे थे और मछली के मुंह में वो सारे पॉइजन्स डाल लेते, कोई बॉडी पर फोड़ रहा था, कोई इधर उधर, सारे पॉइजन्स उस पूरे मछली के शरीर पर फेंकने लगते। और यहाँ पर जो चैंगशा अंदर से इन सारी चीजों को कंट्रोल कर रहा था। चैंगशा बोलता है मुझे जल्दी से इस मछली को खत्म करना होगा। वहां पर जो चैंगशा होता है बहुत सारी स्पेल्स का यूज करते हुए उस मछलियों को सीधे मार देता है, जिससे वह बड़ी मछली सीधे जमीन पर गिर जाती है। पॉइजन्स के असर से जो मछली होती है उसकी पूरी बॉडी भी नष्ट हो जाती है। और इधर हमें दिखाया जाता है जो चैंगशा होता है वह यह काम करके काफी ज्यादा खुश हो रहा होता है। तभी जो ट्विन ब्रदर की तरफ से आया हुआ बूढ़ा व्यक्ति होता है वह कहता है देखिए हमारी गॉड की पावर, हमारी गॉड यहाँ नहीं है, पर उनकी एक एनर्जी भी इतनी बड़ी मछली को मारने के लिए काफी थी। अगर तुम हमारे शरण में आ जाते हो और हमारे ट्विन गॉड की पूजा करते हो, तुम लोग हमेशा सुरक्षित रहोगे, हमारे सामने झुक जाओ। तभी वहां पर वो बॉडी बिल्डर लड़की आ जाती है और कहती है ये झूठ बोल रहे हैं, मैंने खुद अपनी आंखों से देखा था, ये इनके ट्विन गॉड की शक्ति नहीं थी बल्कि हमारे सी गॉड की शक्ति थी, ये झूठा है। तुम लोग ये सब क्या कर रहे हो, ये सब हमारे सी गॉड ने किया है। वहां पर किसी को विश्वास नहीं हो रहा था और वहां पर सारे लोग काफी ज्यादा डरे हुए थे। बूढ़ा व्यक्ति यह बात सुनकर काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है और कहता है तुमने हमारी गॉड की बेइज्जती करने की हिम्मत कैसे की। वह तुरंत अपनी कल्टीवेशन पावर का यूज करते हुए सीधे उस बॉडी बिल्डर लड़की को ट्रैप करवा देता है और उसके हाथ में जादुई हथकड़ियां भी लगवा देता है। वहां पर चैंगशा अंदर से यह सारी चीजें देख रहा था। चैंगशा सोचता है मुझे जल्दी से जल्दी इस लड़की की मदद करनी होगी। वहां पर चैंगशा एक ऐसा स्पेल की तैयारी करने लगता है जिससे वह दूर रहते हुए भी उस लड़की को इतनी पावर प्रोवाइड कर सके कि यहाँ पर इन सारे कल्टीवेटर को हरा सके। चैंगशा कुछ टाइम में कामयाब भी हो जाता है। चैंगशा तुरंत उस स्पेल का यूज कर देता है और आसपास का एक क्लोन सीधे लड़की की बॉडी से आकर जुड़ जाता है, जिससे लड़की के अंदर काफी ज्यादा पावर आ जाती है। वो वहां के कल्टीवेटर्स को उठा उठा कर पटकती है, एकदम मंकी किंग की तरह इधर से उधर उठाकर फेंक रही थी। वहां पर बूढ़ा कल्टीवेटर यह देखकर काफी ज्यादा शौक हो जाता है। लड़की के एक ही अटैक से बूढ़ा तो जाकर दूर गिरता है। वह इतनी खतरनाक पावर को देखकर तुरंत मूर्ति उर्ति उठाकर भागता और कहता है, भागो रे। वहां पर सारे जितने भी लोग आए हुए थे मूर्ति उठाकर वहां से भाग जाते हैं। गांव के सारे लोग उस लड़की के पास आते हैं और कहते हैं, तुम्हारे अंदर इतनी पावर कैसे आ गई? वह लड़की उन सभी से कहती है, मुझे नहीं पता, पर यह जरूर मेरी बॉडी के अंदर सी गॉड ने ही पावर दी है। वहां पर सारे लोग तुरंत सी गॉड का नारा लगाते हैं। और इधर चैंगसा बहुत ही तेज जंगलों में भाग रहा था। चैंगसा काफी ज्यादा घबराया हुआ था और मन ही मन सोचता है, मैंने फालतू में ट्विन ब्रदर से पंगा ले लिया। ट्विन ब्रदर्स काफी बड़े इमोर्टल्स हैं, अगर उनके हाथ में लग गया तो पक्का वे मेरा भजिया बना देंगे। तभी चैंगसा को होश आता है, अरे वो लोग तो मुझे पहचान सकते हैं, गांव में मेरी इतनी बड़ी जो मूर्ति लगी हुई है। और इधर हमें दिखाया जाता है दो कल्टीवेटर्स हवा में उड़ते हुए भी उस मूर्ति को देख रहे थे। वहां पर चैंगसा सोचता है, अब तो मैं वांटेड बन गया, अगर गलती से ट्विन ब्रदर कल्टीवेटर्स उस विलेज में आ गए और उन्होंने मेरे चेहरा देख लिया तो पता नहीं वो मेरा क्या करेंगे। चैंगसा को सोच सोच कर ही चक्कर आ रहे थे। और इधर हमें दिखाया जाता है वह मूर्ति अचानक से टूट जाती है, उसका सिर जमीन पर सीधे गिरता है। वहां पर जितने भी लोग होते हैं, जितने भी विलेजर्स, वो काफी ज्यादा शौक हो जाते हैं और कहते हैं ये ये क्या हो गया। तभी अचानक से जहां पर मूर्ति टूटी हुई थी वहां पर एक बहुत ही बड़ी चमक दिखाई देने लगती है और वहां पर बहुत सारे स्टोन्स दिखाई देने लगते हैं। वहां पर उस स्टोन में एक स्क्रॉल भी था। वहां पर जो लड़की होती है वह तुरंत उस स्क्रॉल को उठाती है, उसमें लिखा हुआ था, मैं कोई सी गॉड नहीं हूँ, ये सारा चीज लिखने वाला चैंगसा था, बल्कि मैं भी एक नॉर्मल इंसान हूँ। मैंने जो भी चीज़ें अचीव की हैं वो सारी चीज़ें आप लोग भी अचीव कर सकते हैं। मैं आपके पास कल्टीवेशन टेक्निक और उससे जुड़े हुए रिसोर्सेज को छोड़ता हुआ जा रहा हूँ। अब मुझे विश्वास है कि आप उनका प्रैक्टिस करेंगे और भविष्य में अपनी रक्षा खुद करेंगे। वहाँ पर जितने भी लोग होते हैं वह कहते हैं क्या हुआ, यह एक इमोर्टल था, पर फिर भी ये हमारे सी गॉड हैं, सी गॉड से कम भी नहीं है। और गाइस आज की वीडियो की एक्सप्लेनेशन को यहीं पर एंड कर देते हैं। नेक्स्ट एपिसोड जल्दी अपलोड हो रहा है। Thank you, bye bye.